कैंट में कर्फ्यू लगा दिया गया। अनूप हमारे साथ हमारे संवाददाता और ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ गए हैं। अनूप, आपसे जानना चाहेंगे कैंट की अगर बात की जाए तो कितने संक्रमित मरीज सामने आए हैं और क्या उन लोगों के सैंपल लिए गए हैं जो लोग इन लोगों के संपर्क में आए, कोरोना से ग्रसित लोगों के संपर्क में आए?
देखिए मनीष, बिल्कुल बारह ऐसे लोग हैं जो अलीजान मस्जिद से जो है पुलिस ने जो है जिनको पकड़ा था। उसके बाद इन सभी की जो रिपोर्ट है वो कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी।
हम्म।
उसके बाद से पुलिस जो है ऐसे लोगों की तलाश कर रही है जो इनके संपर्क में रहे या ये जो है उनके संपर्क में रहे।
हम्म।
तो ऐसे में स्वास्थ्य विभाग की 144 सदस्यीय जो टीम है वो पूरे क्षेत्र में काम कर रही है। बड़ी संख्या में तमाम जो घरों के लोग हैं उनकी जांच की गई है।
हम्म।
एक सौ से अधिक जो है संख्या है जो जांच रिपोर्ट है वो केजीएमयू जो है सैंपलिंग उनकी भेजी गई है, जांच रिपोर्ट भेजी गई है।
हम्म।
अब उनका जो है पुलिस स्वास्थ्य विभाग की टीम जो है वो रिपोर्ट का इंतजार कर रही है।
जी।
इसके साथ ही तकरीबन पिचासी सौ ऐसे लोग हैं जिनकी जो है एक लिस्ट तैयार करके जो है स्वास्थ्य विभाग लगातार जो है उन, उन पर भी काम कर रही है।
हम्म।
इसके साथ ही पूरे इलाके को जो है छावनी में तब्दील कर दिया गया है।
हाँ।
पूरे जो इलाके के लोग हैं उनसे पुलिस जो है मुस्तैद करके जो हो करके जो है अपील कर रही है कि आप घरों से ना निकलें।
हम्म।
लोगों को वहां पे जो है बचाने की जो मुहिम है वो सेना और जो लोकल पुलिस है वो लगातार कर रही है।
हम्म।
पूरे इलाके को बारीकी से सैनिटाइज किया जा रहा है। बड़ी संख्या में नगर निगम, स्वास्थ्य विभाग और पुलिस की टीमें वहां पे तैनात कर दी गई हैं।
जी।
पूरे घरों, पूरे इलाकों सबको सैनिटाइज करने काम किया जा रहा है। कोशिश यही की जा रही है कि जो 12 लोग जो पॉजिटिव पाए गए हैं इनका जो संक्रमण है वो और लोगों में ना फैले, ताकि लोगों को जो है इससे स्वस्थ बचाया जा सके।
जी। जी। बिल्कुल। हम्म।
तो लगातार कोशिश की जा रही है। इसके अलावा एक बड़ा फैसला जो है वहां की जो सेना है उनके जरिए लिया गया है कि पूरे इलाके को बिल्कुल कहा जा सकता है कि एक कर्फ्यू घोषित कर दिया गया है।
हम्म।
48 घंटे लोगों से अपील की गई है कि आप घरों में रहें, आप बाहर ना निकलें और जो इमरजेंसी सेवा हो तो उसमें सिर्फ एक आदमी निकल करके जो आवश्यक चीजें हो उसको ले सकता है।
जी। हम्म।
तो ऐसे में पूरी कोशिश की जा रही है कि कैंट का जो।
जी। चलिए अनूप, नजर बना रखिए, आपसे अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और।